हेलो नमस्कार किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम आपको बासमती धान की नंबर वन पैदावार देने वाली वैरायटियों के बारे में बताने वाले हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने चुना है भारत की टॉप पाँच सबसे अधिक उपज देने वाली बासमती किस्मों को और इनके बारे में आज हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो यदि किसान भाइयों आप भी इस वर्ष बासमती धान की खेती करना चाहते हैं और आपको एक ऐसी वैरायटी की तलाश है जो आपको बढ़िया पैदावार दे सके, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। आज आपकी तलाश पूरी होने वाली है। साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। तो निचले क्रम से शुरू करते हैं किसान भाइयों। नंबर पांच पर हमारी बासमती धान की जो नंबर वन पैदावार देने वाली वैरायटी है, इसका नाम है पूसा बासमती चौदह जीरो एक। यह जो पुरानी वैरायटी मुच्छल आती थी उसका अपग्रेडेड वर्जन है किसान भाइयों। यदि इसके हम नर्सरी तैयार करने के सही समय की बात करें तो 20 मई से लेकर 20 जून तक इसकी नर्सरी आप तैयार कर सकते हैं। नर्सरी तैयार करते समय आपको लगभग पाँच से लेकर छह किलो प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता पड़ेगी। यदि इसके हम रोपाई के सही समय की बात करें तो 15 जून से लेकर 25 जुलाई तक इसकी रोपाई आप कर सकते हैं। पौधे की हाइट की बात करें 115 से लेकर 120 सेंटीमीटर तक इसका पौधा ऊंचा होता है। पकने की अवधि की बात करें तो मध्यम अवधि में पकने वाली यह बासमती किस्म है, 130 से लेकर 135 दिन में पककर तैयार हो जाती है। रोग बीमारी की बात करें किसान भाइयों तो ब्लास्ट जैसे रोग के प्रति इस वैरायटी को सहनशील बनाया गया है। यदि किसान भाइयों इसके फाइनली हम कुछ खासियत की बात करें तो इसका चावल लंबा होता है। चावल की क्वालिटी किसान भाइयों काफी ज्यादा बढ़िया होती है, जिससे यह खाने में भी काफी ज्यादा स्वादिष्ट होती है और मंडी में भी किसान भाइयों इसका भाव काफी बढ़िया मिलता है। यदि फाइनली हम इसके पैदावार की बात करें तो यह बासमती किस्म आपको 20 से लेकर 24 कुंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल कर दे सकती है। नंबर चार पर हमारी बासमती धान की जो नंबर वन पैदावार देने वाली किस्म है, इसका नाम है पूसा बासमती अठारह पचासी। यह बिल्कुल लेटेस्ट किस्म है किसान भाइयों। इसको ग्यारह इक्कीस का अपग्रेडेड व इम्प्रूव वर्जन माना गया है। यदि किसान भाइयों इसके हम कुछ खासियत की बात करें तो इसका दाना लंबा होता है, चावल की क्वालिटी बहुत ही शानदार होती है, बालियां इसकी काफी लंबी होती हैं, बालियों में भरपूर मात्रा में दाने का भरा होता है और खाने में भी किसान भाई यह वैरायटी नंबर वन पर है। यदि किसान भाइयों सबसे बड़े खासियत इसके हम रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो यह वैरायटी किसान भाइयों बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट और ब्लास्ट जैसे रोग के प्रति अब सहनशील बना दी गई है। अब इसमें किसान भाइयों बहुत ही कम मात्रा में रोग लगेंगे। रोपाई के इसके सही समय की बात करें किसान साथियों तो 10 जून से 15 जुलाई तक इसकी रोपाई आप कर सकते हैं। पकने की अवधि की बात करें 135 से लेकर 145 दिन का पूरा समय यह वैरायटी लेती है।
बीज दर की बात करें तो नर्सरी तैयार करते समय आपको लगभग 5 किलो प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता पड़ेगी। यदि किसान भाइयों फाइनली हम इस वैरायटी के पैदावार की बात करें तो अब इम्प्रूव होकर यह वैरायटी आपको 20 से लेकर 26 क्विंटल प्रति एकड़ तक पैदावार निकाल कर दे सकती है। नंबर तीन पर हमारी बासमती धान की जो सबसे ज्यादा पैदावार देने वाली किस्म है, इसका नाम है किसान भाइयों पूसा 1692। यह वैरायटी किसान भाइयों 2020 में लॉन्च की गई है और भविष्य में यह वैरायटी तहलका मचा सकती है। यदि इसके हम रोपाई के सही समय की बात करें तो 10 जून से लेकर 20 जुलाई तक इसकी रोपाई आप कर सकते हैं। नर्सरी इसकी किसान भाइयों आप 15 मई से लेकर 15 जून तक तैयार कर सकते हैं। नर्सरी तैयार करते समय आपको लगभग 4 से लेकर 5 किलो प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता पड़ेगी। पौधे की हाइट की बात करें 120 सेंटीमीटर तक लगभग इसका पौधा ऊंचा होता है किसान भाइयों। लेकिन इस वैरायटी की जो सबसे बड़ी खासियत है, इसका तना काफी मजबूत है। यह अन्य बासमती किस्मों की अपेक्षा काफी कम मात्रा में गिरती है। यदि इसके हम पकने की अवधि की बात करें तो यह किस्म किसान भाइयों 120 से लेकर 125 दिन में ही पककर तैयार हो जाती है। साथ ही यदि हम रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो मध्यम रेजिस्टेंस है किसान भाइयों यह बीएलबी और ब्लास्ट जैसे रोग प्रति, तो रोग भी किसान भाइयों काफी कम मात्रा में इसमें लगते हैं। यदि इसके हम कुछ खासियत की बात करें, इसका दाना पकने के बाद में जल्दी झड़ता नहीं है और इसका दाना काफी ज्यादा लंबा होता है और चावल किसान भाइयों इसकी क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। खाने में यह वैरायटी काफी ज्यादा स्वादिष्ट है। साथ ही इसकी चावल की क्वालिटी इतनी ज्यादा बढ़िया है किसान भाइयों कि मंडी में इसका जो रेट है वह काफी ज्यादा महंगा मिलता है और विदेशों में भी किसान भाइयों भारी मात्रा में इसका निर्यात किया जाता है। पूसा 1692 वैरायटी की पैदावार की बात करें तो यह बासमती किस्म आपको 22 से लेकर 27 कुंटल प्रति एकड़ तक पैदावार निकाल करके दे सकती है। नंबर दो पर किसान भाइयों बासमती धान की जो सबसे बढ़िया पैदावार देने वाली किस्म है, इसका नाम है पूसा बासमती 1718। यह बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही अधिक पैदावार देने वाली बासमती किस्म है। यदि इसके नर्सरी तैयार करने के सही समय की बात करें तो 20 मई से लेकर 20 जून तक इसकी नर्सरी आप डाल सकते हैं। नर्सरी डालते समय आपको लगभग 4 किलो प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता पड़ेगी। यदि इसकी रोपाई के सही समय की बात करें तो 15 जून से लेकर 15 जुलाई तक इसकी रोपाई आप कर सकते हैं। पौधे की हाइट की बात करें तो 110 से लेकर 112 सेंटीमीटर तक इसका पौधा ऊंचा होता है। पकने की अवधि की बात करें तो यह किस्म किसान भाइयों काफी कम समय में मात्र 110 से लेकर 115 दिन में ही पककर तैयार हो जाती है। यदि रोग बीमारी की बात करें किसान भाइयों तो इस मामले में यह वैरायटी सबसे बेहतरीन है। इसमें झंडा रोग और ब्लास्ट जैसे रोग बिल्कुल भी नहीं लगते हैं। इन रोगों के प्रति इस वैरायटी को सहनशील बनाया गया है।
यदि इसके हम कुछ खासियत की बात करें किसान भाइयों तो इसका तना मजबूत है, यह जल्दी गिरती नहीं है। साथ ही इसकी बालियां काफ़ी ज़्यादा लंबी होती हैं और चावल की क्वालिटी भी किसान भाइयों बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। इसमें कल्लों की संख्या किसान भाइयों काफ़ी ज़्यादा होती है और मार्केट में किसान भाइयों इस वैरायटी का जो रेट है वह अन्य सभी बासमती वैरायटियों में सबसे ज़्यादा मिलता है, क्योंकि इसकी जो चावल की लंबाई है किसान भाइयों वह सबसे ज़्यादा होती है। यदि फाइनली हम पूसा बासमती सत्रह अट्ठारह की पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी आपको किसान भाइयों 22 से लेकर 28 कुंटल प्रति एकड़ तक पैदावार निकाल करके दे सकती है। अब बात करते हैं धान की नंबर वन पैदावार देने वाली वैरायटी की, जो इस साल सबसे ज्यादा पैदावार आपको दे सकती है। इसका नाम है पूसा बासमती अट्ठारह सैतालीस। यह एक नई और बेहतरीन किस्म है किसान भाइयों। इस वैरायटी को पंद्रह जीरो नौ का इम्प्रूव वर्जन बनाया गया है। यदि इसके हम बीज की मात्रा की बात करें तो लगभग छह किलो प्रति एकड़ बीज की आपको आवश्यकता पड़ेगी। रोपाई के सही समय की बात करें तो 25 जून से लेकर 15 जुलाई तक इसकी रोपाई आप कर सकते हैं। रोग बीमारी की बात करें, जो इस वैरायटी का सबसे बड़ा हाईलाइट पॉइंट है, ब्लास्ट और बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट के प्रति इस वैरायटी को सहनशील बना दिया गया है। अब इसमें किसान भाइयों बहुत ही कम मात्रा में रोग लगेंगे। पौधे की हाइट 110 से लेकर 120 सेंटीमीटर है और यह वैरायटी किसान भाइयों लगभग 120 से लेकर 125 दिन में ही पककर तैयार हो जाती है। यदि इसके हम कुछ खासियत की बात करें तो इसके दाने का आकार किसान भाइयों काफी ज्यादा लंबा होता है, बालियां इसकी लंबी होती हैं, बालियों में भरपूर मात्रा में दाने का भरा होता है और चावल इसका खाने में किसान भाइयों बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट माना गया है। यह बासमती किस्म आपको नंबर वन पैदावार दे सकती है, मतलब 25 से लेकर 32 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल कर देने की क्षमता रखती है। तो यह थी किसान भाइयों बासमती धान की कुछ सबसे ज्यादा पैदावार देने वाली किस्में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो किसान भाइयों, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।